Hello guys welcome back to my channel. So कैसे हैं आप सब? यार आजकल ना बहुत ज़्यादा कॉमन है कि हम living area and dining area को साथ में डेवलप कर रहे होते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि हमें एक बहुत बड़ा एरिया दिया जाता है जिसके अंदर हमें दोनों चीज़ों को फिट करना पड़ता है। बट हम अक्सर चाहते हैं कि यार दोनों एरिया चाहे साथ में हो बट कहीं ना कहीं कोई ना कोई सेपरेशन हमेशा हो। लाइक like कोई partition हम ऐड कर दें या कुछ भी हो कि यार कोई गेस्ट आए तो उसको लगे कि ये dining area है एंड ये living area है, वो सेपरेशन हम अक्सर ऐड करना चाहते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है ना, जब भी हम नया घर लेने जाते हैं तो हमें ना एरिया खाली मिलता तो है, लेकिन वो इतना बड़ा नहीं होता कि उसके अंदर हम लोग partition को ऐड कर पाए। तो उस केस में हमें क्या करना चाहिए कि कैसे हम एक इनविजिबल partition ऐड कर सकते हैं ताकि जो आपका लिविंग एंड डाइनिंग का स्पेस है वो सेपरेट भी हो जाए एंड वो देखने के अंदर अच्छा भी लगे। तो आज हम बात करने वाले हैं 2023 के बेस्ट छह फैक्टर जिसके थ्रू आप अपने लिविंग और dining area को सेपरेट भी कर सकते हो, चाहे कितना भी स्मॉल एरिया क्यों ना हो, लेकिन आप एक सेपरेशन इजीली ऐड कर पाओगे, वो भी बिना विजिबल partition के। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सब, आ, तो सबसे पहली चीज आती है सीलिंग। यस गाइस, आप सीलिंग के थ्रू एक सेपरेशन ऐड कर सकते हैं, एक परसेप्शन ऐड कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, अपनी जो living area की सीलिंग है उसे अलग सेपरेट design करना है और जो आपकी dining area की सीलिंग है उसे सेपरेट design करना है। फॉर एन एग्जाम्पल आप ये इमेज देखो, इसके अंदर हमने क्या किया है, जो सीलिंग मेरी सोफे के ऊपर है हमने उसको बहुत ज्यादा प्लेन में प्ले किया है, लेकिन जो सीलिंग मेरी डाइनिंग के ऊपर है हमने वहां पर डिजाइन डाल दिए। तो it means अपने आप ही सीलिंग के थ्रू हमने एक सेपरेशन ऐड कर दिया। अब कोई भी जो अननोन गेस्ट आएगा तो उसे अपने आप ही एक सेपरेशन दिखाई देगा सीलिंग के थ्रू कि ये वाला पार्ट लिविंग का है और ये वाला पार्ट मेरा dining area का है। एंड वो के थ्रू ही जो आपका सोफा है वो सीलिंग का सेंटर होगा एंड जो डाइनिंग है वो डाइनिंग की सीलिंग का सेंटर होगा। तो अपने आप ही जो आपका design है वो और ज्यादा इन्हांस होगा, लाइक वो वेल डिजाइन लगेगा, सारी चीजें सिमेट्री में होंगी आपकी सीलिंग के। एंड ऑफ कोर्स यस, अगर सीलिंग आपने अलग अलग की है तो आप अपने फर्नीचर के अकॉर्डिंग अपने फैन की placement पे भी अपना पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका है। अगर छोटा स्पेस है तो आप सीलिंग के थ्रू सेपरेट करो, इसमें बहुत सारे फायदे होने वाले हैं, आपका design और ज्यादा इन्हांस भी होगा, आप फैन को भी कंट्रोल कर सकते हो एंड साथ साथ जो आपका फर्नीचर की लोकेशन है वो आपके सीलिंग से अलाइनमेंट रहेगी तो बहुत ज्यादा अच्छा लुक भी आएगा।
एंड नाउ सेकेंड तरीका है फ्लोरिंग। यस गाइस, आप फ्लोरिंग के थ्रू भी अपने एरिया को सेपरेट कर सकते हो। बहुत ही इजी तरीका है। अगर आपने घर में मार्बल यूज किया हुआ है तो अपने डाइनिंग के नीचे आप कुछ भी इनले वर्क ऐड कर सकते हो। 2023 का ये बेस्ट है। इनले वर्क बहुत ही ज्यादा अच्छा लुक देता है, आपके घर को रिच भी दिखाएगा। साथ साथ जो लिविंग और डाइनिंग का सेपरेशन वाला इशू है ना कि एरिया छोटा है, हम सेपरेट नहीं कर पा रहे, तो वो बहुत ईजिली आपका सॉल्व हो सकता है। एंड अगर आपने घर में टाइल्स यूज की है तो भी कोई दिक्कत नहीं है भाई, टाइल्स में भी आप जो डाइनिंग की नीचे टाइल्स है वहां पे कोई वेरिएशन ऐड कर सकते हो, कोई अलग टाइल ऐड कर सकते हो या फिर कोई टाइल में ही डिजाइन पैटर्न ढूंढ के ला सकते हो। बिना किसी partition के भी आप अपने living डाइनिंग को बहुत स्मार्टली सेपरेट कर सकते हो। नाउ थर्ड तरीका है वॉल एलिमेंट। आप वॉल डिजाइनिंग से भी अपने living डाइनिंग को बहुत इजीली सेपरेट कर सकते हो। कुछ नहीं करना, जितनी बड़ी भी वॉल है, सपोज चौदह पंद्रह फीट की वॉल है आपके पास एंड आपका जो डाइनिंग है वो आ रहा है आपका छह फीट में या सात फीट में एंड जो आपका लिविंग है वो आ रहा है आपका बाकी दस फीट में, तो बस जो दस फीट की वॉल है उसको डिजाइन एलिमेंट में अलग दिखाना है एंड जो आपकी सात फीट की वॉल है उसे डिजाइन एलिमेंट में अलग दिखाना है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हमने सोफे के पीछे वाली वॉल थी उसको डिजाइन अलग दिया है एंड जो वॉल मेरी डाइनिंग के पीछे है उसको डिजाइन और ज्यादा अलग दिया हुआ है। तो यानी कि आपने डिजाइन में भी प्ले कर लिया एंड आपको कोई भी partition डालने की जरूरत नहीं है। एंड इसमें आप एक और चीज कर सकते हो, आप प्लस माइनस में भी प्ले कर सकते हो। कुछ नहीं करना, या तो डाइनिंग की या फिर living area की कोई भी एक वॉल को चार इंच या पांच इंच प्लस में ले आओ तो अपने आप एक और सेपरेशन ऐड हो जाएगा जो बहुत ज्यादा सुंदर लगता है। एंड ट्रस्ट मी ना, ये कोई भी विजिबल partition से काफी ज्यादा अच्छा लगता है बिकॉज कई बार क्या होता है ना, विजिबल partition की वजह से आपका एरिया और ज्यादा छोटा दिखाई देता है। तो उसके लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा तरीका है कि आप कि आप ऐसे इनविजिबल partition के अंदर प्ले करो ताकि जो आपका एरिया है वो बड़ा भी दिखाई दे और साथ साथ जो सेपरेशन का बुखार चढ़ा है वो भी पूरा हो जाए। एंड नाउ नेक्स्ट तरीका आता है कारपेट। यस गाइस, आप कारपेट के थ्रू भी एक partition ऐड कर सकते हो living एंड डाइनिंग में। कुछ नहीं, आप कुछ भी नहीं करना, बस जो आपका living area है उस पूरे एरिया को आप कारपेट से थोड़ा सा इन्हांस कर सकते हो एंड जो आपका dining area है उसमें आपकी फ्लोरिंग दिखाई दे तो उससे भी आप एक बहुत अच्छा सेपरेशन partition क्रिएट कर सकते हो जो बहुत ही इन्हांस और बहुत ही रिच लुक देता है। नाउ नेक्स्ट तरीका है स्विंग। यस गाइस, आपने आजकल बहुत ही कॉमन है कि हम living area में स्विंग स्विंग्स ऐड कर रहे हो। कुछ नहीं करना, स्विंग के थ्रू भी आप बहुत इजीली अपने living area में एक सेपरेशन डाल सकते हो। बस जो आपका फर्नीचर है डाइनिंग और living area का बस सेंटर में एक स्विंग ऐड कर दो, स्विंग काम करेगा partition का, लाइक आपको एक्स्ट्रा सिटिंग भी मिलेगी एंड आपको partition का काम भी हो जाएगा। लाइक ये टू इन वन है, बहुत ही अच्छा तरीका है एंड आपके घर में चार चाँद तो लग ही जाएँगे। नाउ नाउ लास्ट तरीका है फर्नीचर की placement. आप फर्नीचर की placement ही कुछ ऐसे करो कि वो अपने आप में ही एक सेपरेशन ऐड कर दे। मतलब कि अगर आपने एल सोफा यूज किया है, इट्स ओके, आपने एल सोफा यूज किया है, लेकिन जो आपका खाली स्पेस है between your dining and your L sofa, वहाँ पे आपने डाल दिया एक ऑटोमन या फिर कोई सेटी टाइप, ताकि वो फर्नीचर ना चाहे सेटी हो या फिर ऑटोमन हो, लेकिन वो काम करे partition वाला। तो यहाँ पे भी आपको एक्स्ट्रा स्पेस मिल रही है बैठने की और जो आपका फर्नीचर है वो काम कर रहा है partition का। तो
एंड लास्ट में ना आप कुछ कलर वेरिएशन के थ्रू भी सेपरेशन डाल सकते हैं। लाइक फर्नीचर में आपका जो लिविंग का फर्नीचर है वो सपोज ब्लू कलर का है एंड जो आपका डाइनिंग का है वो कोई और एक्सेंट कलर है, लाइक कुछ भी पिंक, ग्रे, उस उस कलर के थ्रू भी ना आप अपने लिविंग और डाइनिंग को ईजिली सेपरेट कर सकते हो।
डोंट वरी, अगर आपका एरिया छोटा है, आप partition ऐड नहीं कर पा रहे, तो इन सारे पार्टीशंस के वे है ना, ये बहुत ज़्यादा फंक्शनल भी है एंड साथ साथ जो आपका एरिया है वो छोटा भी नहीं दिखाई देगा। बिकॉज अक्सर क्या होता है ना, अगर आपका छोटा एरिया है, लाइक वो डाइनिंग का जो हॉल है वो पंद्रह से सोलह फीट का ही बड़ा है, तो अगर उस केस में हम बीच में कोई partition ऐड डाल देते हैं, कोई भी partition चाहे ग्लास का हो चाहे वुड का हो, कहीं ना कहीं हमें एरिया ना छोटा लगने लगता है। तो उस केस के लिए बेस्ट तरीका है कि आप इन छह में से कोई भी पैटर्न चूज करके ना अपने घर को एक बहुत ज़्यादा अच्छा लुक दे सकते हो। एंड इवन ना आप ये जो एक्सेंट वॉल और सीलिंग वाला पैटर्न है, ये दोनों आप साथ में भी यूज कर सकते हो, इनका लुक और ज़्यादा अच्छा मिलेगा आपको, लाइक सिमेट्री और ज़्यादा दिखाई देगी तो लुक और ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा। So guys that's all for the video. I hope you like it. If you do so, channel को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना एंड सब्सक्राइब तभी करना जब कोई भी इंफॉर्मेटिव चीज आपने इस वीडियो से सीखी हो तो। Thank you guys for watching.